नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर नाइन पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। इस सत्र में क्लास नाइन यानी कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए हिंदी का पाठ लेकर आए हैं और आज के इस पाठ में हमारे छात्र, हमारे दर्शक पढ़ेंगे साखियाँ और सबद। क्या हैं साखियाँ, क्या हैं सबद, ये जानेंगे और राइटर कौन है इसके बारे में भी जानेंगे। और ये पाठ पढ़ाने के लिए हमारे साथ आज के मेहमान जुड़ चुके हैं डॉक्टर गिरीश कुमार तिवारी, जो कि भाषा शिक्षा विभाग NCERT दिल्ली में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आ, नमस्कार देवेंद्र जी और हमारे सभी दर्शकों को भी नमस्कार।
जी, और दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं हमारे सेशंस आपके लिए होते हैं इंटरैक्टिव और इसमें आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इसके लिए आप YouTube channel N C E R T P M E Vidya class ten पर लाइव सेशन देख सकते हैं। लाइव सेशन के दौरान आप चैट बॉक्स में अपने प्रश्न हमारे विशेषज्ञ से पूछ सकते हैं और साथ ही साथ आप ईमेल और फ़ोन नंबर के ज़रिए भी अपनी बातें हम तक पहुंचा सकते हैं। ईमेल एड्रेस है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N और फ़ोन नंबर नोट कर सकते हैं double eight double zero double four zero double five nine. इन माध्यमों से इस सत्र का, इस सेशन का हिस्सा बनिए और पाठ के संबंध में, इस अध्याय के संबंध में अगर आपके मन में कुछ दुविधाएं हैं, कुछ प्रश्न हैं, या जब सर पढ़ाएंगे उसके बाद आपके मन में कुछ प्रश्न और उठते हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो ज़्यादा विलंब न करते हुए शुरुआत करते हैं आज के सत्र की। और सबसे पहला प्रश्न मैं पूछना चाहूँगा आप सबकी तरफ से कि साखियाँ और सबद हैं क्या? क्या ये दोहा, चौपाई, कविता, छंद इन सब से अलग हैं सर?
हाँ, देवेंद्र जी, प्रश्न तो बहुत ही महत्वपूर्ण और रोचक है क्योंकि कुछ भी पढ़ने से पहले उस शब्द के अर्थ को और उसकी मूल प्रवृत्ति को जानना बहुत आवश्यक होता है, तब हम उस विषय को और भी अच्छे तरीके से भलीभांति समझ सकते हैं।
जी। जी। जी जी जी।
तो आज के जो इस सत्र में हम साखियों एवं सबद शीर्षक जो हमारे पाठ्यक्रम में सम्मिलित है नवीं कक्षा के, उस पर चर्चा करने, तो साखियाँ और सबद ये दोनों रचनाएं जो हैं वो मूल रूप से कबीरदास की रचनाओं को कहा जाता है।
जी। जी।
कबीरदास जी ने जो भी रचनाएं की हैं, हालांकि कबीरदास की रचनाओं को तो संकलित किया गया है लोगों के द्वारा, तो उनको तीन भागों में बांटकर उनका संकलन किया गया है, साखी, सबद और रमैनी, जिसमें से आज हमारी चर्चा का विषय है साखी और सबद।
जी। जी।
सबद के विषय में हम सिर्फ इतना ही जानेंगे कि सबद किसे कहा जाता है और वह साखी से किस प्रकार से भिन्न है।
जी जी।
तो सबसे पहले हम साखी की बात करते हैं। साखी शब्द संस्कृत भाषा के साक्षी शब्द का तद्भव रूप है।
जी।
संस्कृत भाषा के साक्षित या साक्षी शब्द से ये बना है और साक्षी का अर्थ होता है प्रत्यक्षदर्शी, जो आँखों से प्रत्यक्ष रूप से देख रहा हो।
जी। जी जी।
तो इसका प्रयोग प्राचीन साहित्य में, संस्कृत साहित्य में इसी रूप में किया गया है, प्रत्यक्षदर्शी के रूप में ही किया गया है। और कालिदास की रचना कुमार संभव में इसके बहुत सारे उदाहरण मिलते हैं इस रूप में, इस प्रयोग के।
जी।
लेकिन कालांतर में साक्षी शब्द का अर्थ जो है वो थोड़ा परिवर्तित हुआ और गुरु के वचन को, गुरु की वाणी को साखी कहा जाने लगा।
जी। जी जी।
ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि गुरु ने जो अनुभूत किया, जो अपने जीवन में अपने बुद्धि के द्वारा और कह ले कि अपने व्यापक दृष्टि के द्वारा, अपनी व्यापक मानसिक क्षमता के द्वारा जो उन्होंने अनुभूत किया, उसको वो अपने शिष्यों तक उनके बेहतर जीवन के लिए, उनके अच्छे जीवन के लिए स्थानांतरित किया।
हाँ हाँ। जी। जी जी।
तो एक प्रकार से ये प्रत्यक्ष रूप से अनुभूत ज्ञान था और इसको दूसरों तक जीवन को बेहतर बनाने के लिए स्थानांतरित किया जाने लगा। तो इसे भी साखी कहा जाने लगा क्योंकि यह भी प्रत्यक्ष रूप से अनुभूत था,
जी, तो दो चीज़ें हो गई कि एक तो जो देखा गया, आपने खुद अनुभव किया, उसको जब आपने जो जिसके आप साक्षी रहे उसको आप शब्दों में पिरोएँ तो वो साखी हो गई, और एक तो गुरु का जो अपना खुद का ज्ञान के द्वारा जो निकला हुआ भाव था वो भी साखी रूप में
साखी कहलाई। हाँ, जैसे अक्सर हम उदाहरण में कहते हैं कि मैं इस बात का साक्षी हूं, यानी मैंने इसको देखा है, स्वयं अपनी आँखों से देखा है इसे।
जी। देखा है। जी जी।
और देखना या अनुभूत करना, किसी भी चीज को अनुभूत करने के लिए भी व्यापक दृष्टि का होना जरूरी है। सिर्फ आँखों से, सिर्फ इंद्रियों से देख लेना ही देखना नहीं है।
ज़रूरी है। जी।
इंद्रियों से देखना और उसको चिंतन करना, उस पर अपने विचार रखना और एक निष्कर्ष लेकर आना, फिर उसको बेहतर के लिए, समाज के बेहतरी के लिए उसको लोगों तक पहुंचाना जो है, इस प्रकार के जो ये काम गुरु के द्वारा ही किया जाता था।
जी जी।
गुरु को कहा जाता है कि वह व्यक्ति जो आपको अज्ञान के अंधेरे से प्रकाश, इस ज्ञान के प्रकाश तक ले जाए, वो गुरु कहलाया है।
जी जी।
तो ये काम गुरु के द्वारा पहले किया जाता था, तो इसलिए गुरु के वचन को साखी कहा जाने लगा।
जी जी।
और नाथ साहित्य, जब हिंदी साहित्य में नाथ साहित्य का समय आता है, गोरखनाथ और नाथपंथी अन्य साहित्यों का जो समय आया, तो उस समय ये इसी रूप में रूढ़ हो गया। साखी का अर्थ ही हो गया गुरु के वचन। और जोगेश्वर बानी जैसे, जोगेश्वर साखी जैसे ग्रंथों के उस समय रचना का जो है हमें साक्ष्य मिलता है।
जी।
अब जब कबीरदास का समय आया तो इस समय साखियों का बहुत व्यापक प्रचार हुआ और साखी गुरु के वचन के रूप में ही जाने जाने लगा। तो ये साखी हुआ।
चलिए, तो साखी क्या है ये आपने जान लिया है और अब हम आगे बढ़ते हैं और आज के सत्र में जानते हैं कि आज कौन-कौन सी साखियाँ आपने इसमें शामिल की हैं, सम्मिलित की हैं, उनके भावों के साथ हमारे छात्रों को बताएँ।
अब अब उससे थोड़ा सा पहले जो आपका प्रश्न था उसका एक भाग और था कि ये किस प्रकार से कविता से या चौपाई से भिन्न है या दोहा है, ये क्या है।
हाँ जी जी।
तो इस विषय पे भी मैं बता देना चाहता हूं अपने विद्यार्थियों को कि साखी जो है वो दोहा छंद में रचित होता है। छंद काव्य रचना के नियम कानून जो होते हैं उसे छंद कहा जाता है। और छंदों की छंद कई तरह के होते हैं, दोहा, चौपाई, ये सब अलग अलग छंद है, सवैया है, कुंडलिया, ये सब अलग अलग छंद हैं। तो साखी की रचना दोहा छंद में की जाती है, इसलिए ये अपने मूल स्वरूप में ही चौपाई या सवैया या अन्य छंदों से भिन्न है, क्योंकि दोहा छंद की प्रवृत्ति मात्रिक होती है, अर्थात हम इसमें मात्राओं की गणना करते हैं।
जी।
ये चार पंक्तियों का या चार चरणों का छंद होता है और हर चरण में मात्रा की संख्या निश्चित होती है। जैसे पहले और तीसरे चरण में ग्यारह मात्राएं होती हैं और फिर आगे के चरणों में तेरह मात्राएं होती हैं दूसरे और चौथे चरणों में।
जी।
तो इस प्रकार से, जबकि चौपाई की अगर हम बात करें तो ये भी चार चरण का होता है, लेकिन इसके सारे चरणों में समान मात्राएं होती हैं। तो ये अपने मूल प्रवृत्ति में ही अन्य छंदों से अलग है।
अलग है। जी।
इसमें सबद का भी जिक्र आता है। पाठ का जो शीर्षक है हमारा वो है साखी एवं सबद।
जी।
तो साखी की तो बात हमने कर ली कि क्या होता है, सबद क्या है। तो जब सबद की हम बात करते हैं तो गेय रचनाओं को सबद कहा गया और इसके वर्ण विषय के में कहा गया कि इसमें भक्ति और दर्शन के गूढ़ तत्व जो है वो छिपे होते हैं, वो इसका वर्ण विषय होता है, उनके इसमें वर्णन किया जाता है। लेकिन कालांतर में ये देखा गया कि जो साखी के भी वर्ण विषय हैं वो भी इससे बहुत मिलते जुलते हैं। तो अब वर्ण विषय के आधार पर साखी और सबद में अंतर करना थोड़ा सा दुष्कर कार्य हो गया है, लेकिन लंबाई के आधार पर अंतर किया जा सकता है कि साखी जो है वो छोटी रचना होती है, चार चरणों की रचना होती है, अर्थात चार पंक्तियों की रचना होती है, जबकि सबद जो है वो चार से अधिक पंक्तियों की रचना होती है। और गेयात्मकता तो अब दोनों में भी आ गई, साखी भी गाए जाने लगे हैं और सबद भी गाए जाने लगे हैं।
जी।
तो इस प्रकार से साखी और सबद में ये अंतर हो जाता है। अब इस पाठ में हमारे पास कुल सात साखियां हैं और सात साखियों में से हम कोशिश करेंगे चार या पांच साखियों पर चर्चा करें, बाकी जैसा समय अनुमति देता है वैसा कार्य करेंगे हम लोग।
उपलब्ध रहेगा। जी।
तो आगे बढ़ते हैं हम लोग और पहले साखी की बात करते हैं। पहला साखी है हमारा मान सरोवर सुभग जल हंसा केली कराही, मुक्ता फल मुक्ता चुगै अब उड़ी अनत न जाही।
मान सरोवर सुभग जल, इसमें कुछ महत्वपूर्ण शब्द है जिसे हमें समझना चाहिए। मान सरोवर, अब मान सरोवर जो शब्द है ये तिब्बत में स्थित एक झील का नाम है। मानसरोवर ये हिंदू और बौद्ध धर्म के निवासी लोगों के लिए, अनुयायियों के लिए ये बहुत पवित्र माना जाता है।
जी।
इससे कुछ नदियों के उद्गम स्थल भी है ये। लेकिन यहाँ पर इस साखी में मान सरोवर का अर्थ मन रूपी सरोवर से लगाया गया है और इसको मन रूपी सरोवर इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि मान हिंदू परंपरा के अनुसार, हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार मानसरोवर की उत्पत्ति का विचार सबसे पहले ब्रह्मा जी के मन में आया था और उन्होंने इस सरोवर की उत्पत्ति की थी, इसलिए इसे मानस सरोवर या मान सरोवर कहा गया। तो यहां पर इस साखी में यह मन रूपी सरोवर की बात करता है। सुभर यानी अच्छी तरह से भरा हुआ, हंस से हम लोग सब वाकिफ हैं, एक पक्षी है, लेकिन इस साखी में बिंबवाद का भी प्रयोग हुआ है। तो यहां पर हंस पक्षी को जीव के रूप में, मनुष्य के प्रतीक के रूप में लिया गया है। केली यानी कि क्रीड़ा है, खेल करना, मुक्ता फल मोती को कहा जाता है, अनत यानी अन्यत्र कहीं और। ये कुछ महत्वपूर्ण शब्द हैं। अब इस साखी का अगर शब्दों के आधार पर हम अर्थ देखें तो कबीरदास जी ये बताना चाहते हैं कि शब्दों के आधार पर मान सरोवर में जल में हंस क्या कर रहे हैं, क्रीड़ा कर रहे हैं, खेल रहे हैं, स्वतंत्र होकर उन्हें वहां कोई बाधा नहीं है, मोती फल को चुग रहे हैं और आनंदित हो रहे हैं। इतना अधिक आनंदित हो रहे हैं कि वे अब उसे छोड़कर जाना नहीं चाहते हैं। ये इसका शब्दार्थ है, लेकिन वास्तव में बात ये नहीं कही गई है। वास्तव में उनका कहना यह है कि जिस प्रकार से हंस जो है वो मान सरोवर में के जल में आनंदित होता है और उसे छोड़कर नहीं जाना चाहता है, वैसे ही जब जीव या मनुष्य जो है वो ईश्वर की भक्ति रूपी जल से भरे अपने मन रूपी सरोवर में क्रीड़ा करता है, तब भी वह मोती रूपी मोक्ष फल को प्राप्त करके इतना अधिक आनंदित हो जाता है कि उसे दुनिया की अन्य सारी बातें जो है वो निरर्थक लगने लगती है। अब उसका मन जो है उन सारी बातों में नहीं लगता है, वो संसार के माया जाल को समझ जाता है और ईश्वर की भक्ति से वो विमुख होना नहीं चाहता है। वो ईश्वर की भक्ति में अपने आप को लीन करके रखना चाहता है, क्योंकि ये बात उसकी समझ में बिल्कुल आ जाती है कि संसार में मुक्ति को प्राप्त करना है, अगर मोक्ष को प्राप्त करना है तो इस माया जाल से अलग होकर भक्ति के मार्ग को हमें अपनाना पड़ेगा, तभी हम उस मुक्ता फल को प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
ये बात यहाँ पर कबीरदास जी ने इस साखी के माध्यम से हमें बताई है।
जी।
तो कहने का अर्थ ये हुआ कि साखी में ज़्यादातर जो शब्द होते हैं उनका सीधा-सीधा अर्थ न लेकर के बल्कि उनके भावों को समझना ज़रूरी है।
हाँ, कहा कि किस संदर्भ में लिखा गया, कई बार तो संकेतों का प्रयोग किया गया होता है।
किस भाव में, किस संदर्भ में लिखा गया है।
और साखी जैसा मैंने कहा कि ये प्रत्यक्ष रूप से अनुभूत बात जो है वो हम अपने शिष्यों, गुरु अपने शिष्य को बताता है।
बताता है।
तो जब हम कोई बात बताते हैं अपने शिष्यों को सिखाने की कोशिश करते हैं तो हम उदाहरण का प्रयोग करते हैं ताकि वो और अधिक स्पष्ट हो जाए चीजें।
जी। जी।
तो यहाँ पर कबीरदास जी ने उदाहरण दिया है, मानसरोवर का और हंस के आनंद का उदाहरण दिया, क्योंकि हम उसके प्रत्यक्षदर्शी होते हैं, हम देखते हैं कि भाई हंस को जल बहुत प्रिय होते हैं, जल में क्रीड़ा करना उसे बहुत प्रिय है।
जी। प्रिय होते हैं।
तो हम उदाहरण के माध्यम से समझा रहे हैं कि जिस तरह से अगर हंस को जल में छोड़ दिया जाए तो वो वहां से बाहर नहीं निकलना चाहेगा, उसके आनंद के अतिरेक में वो डूबा रहना चाहेगा।
जी। हाँ, हाँ। जी, जी।
वैसे ही मनुष्य का मन जब ईश्वर भक्ति में रम जाता है तो वो उससे विमुख होना नहीं चाहता है, वो उसी में लीन रहना चाहता है।
नहीं चाहता है। जी, जी।
ये इस साखी का भाव है।
जी।
अब आगे दूसरे साखी पर हम चलते हैं। दूसरा साखी भी जो है वो जीवन में प्रेम की बात करता है, कहता है प्रेमी ढूंढत मैं फिरा, प्रेमी मिला ना कोई,
जी।
प्रेमी को प्रेमी मिले सब विष अमृत होए। अब प्रेम शब्द जो है ये सामान्य अर्थ है
जी।
और जीवन में प्रेम का बहुत महत्व है। यूं कहे कि अगर जीवन में प्रेम ही मूल तत्व है तो ये अतिशयोक्ति नहीं होगी।
डेफिनेटली सही बात।
तो प्रेमी को हम चाहे मानवीय प्रेम के रूप में देखें, चाहे ईश्वरीय प्रेम के रूप में देखें, ईश्वर की भक्ति के रूप में देखें, प्रेमी ढूंढत मैं फिरा, मैं इस संसार में प्रेमी पुरुष को ढूंढ रहा हूं, यानी जो सबसे प्रेम करता हो, जिसमें दया का गुण हो, जिसमें मानवता हो, ऐसे गुणों से परिपूर्ण जो व्यक्ति है मैं उसको ढूंढ रहा हूं। प्रेमी मिला न कोई, लेकिन प्रेमी मुझे कहीं नहीं मिला, कोई नहीं मिला। ऐसा क्यों हुआ? यह बड़ी गुण बात है। प्रेमी को प्रेमी मिले, ऐसा इसलिए हुआ कि हमारे अंदर खुद वो गुण नहीं है, मैं खुद ही प्रेमी नहीं हूं।
क्योंकि मैं खुद प्रेमी नहीं हूँ। नहीं है। जी।
तो जब हम हमारे अंदर वो गुण ही नहीं है तो हम वैसे गुणी व्यक्ति की पहचान कैसे कर सकते हैं?
हाँ, सही है।
तो पहले हमें खुद के भीतर उन गुणों का रोपण करना पड़ेगा, वो गुण विकसित करने पड़ेंगे, तब हम उस तरह के व्यक्ति का तलाश कर सकते हैं।
जी।
और जब ऐसे पुरुष आपस में मिलते हैं तो जो बुराइयां हैं, जो मन में विकार होते हैं, वो विकार परिवर्तित होकर वो अच्छाइयों में बदल जाते हैं और वो विष रूपी बुराइयां जो है अमृत के समान हो जाती है।
जी।
और जब ऐसा गुण विकसित होता है तो फिर प्रेमी को प्रेमी मिले, फिर हमें समस्त संसार में उसी तरह के व्यक्ति दिखाई देते हैं। जैसे गोस्वामी जी तुलसीदास जी ने कहा है कि सिया राम मैं सब जग जानी, समस्त संसार मुझे सिया राम में दिखता है।
जी।
यानी कि अब सिया राम में हम भी सिया राम में, वो भी सिया राम में, सब यानी मनुष्य मनुष्य के बीच का फर्क खत्म हो गया।
जी।
तो जब समस्त सृष्टि जो है सभी मनुष्य एक समान दिखने लगे और सब एक दूसरे के लिए जिए, एक दूसरे के स्वार्थ सिद्धि के लिए, एक दूसरे के हित के लिए कार्य करे, तब उस समाज में इस तरह की परिकल्पना जो है वो दिखाई देती है।
की जाती है।
तो इसीलिए कबीरदास जी ने कहा है कि प्रेमी तभी मिल सकते हैं हमें, उस व्यक्ति से हमें तभी मुलाकात हो सकती है, हम तभी उससे रूबरू हो सकते हैं जब हम खुद अपने अंदर वो गुण विकसित कर लें। जब हम ईश्वर की भक्ति को समझ सकते हैं, जान सकते हैं और उस पथ पर चलेंगे, तभी हम दूसरे व्यक्ति को भी ढूंढ पाएंगे कि हाँ ये भी ईश्वर का भक्त है, प्रभु की भक्ति में यह भी लीन है, ये उसी मार्ग पर अग्रसर है।
जी। जी।
तो इसलिए वो बात हुई है,
तो इस, इस, इस साखी में दूसरी साखी थी ये, और इस साखी में भी देखें तो इसका जो भाव है वो शब्दशः नहीं है, इसके भावों को संदर्भों के आधार पर समझना पड़ेगा, आवश्यक है।
आवश्यक है, क्योंकि वैसे भी कबीरदास जी जो हैं वो उल्टी बात करने के लिए माने जाते हैं, प्रसिद्ध हैं।
प्रसिद्ध है। जी।
तो कबीरदास जी को समझने के लिए सीधे सीधे अगर हम शब्दार्थों को लेकर चले तो हम जो बात कही गई है, जो भाव है, उस तक नहीं पहुंच पाएंगे।
नहीं पहुंच पाएंगे।
तो हमें अगर भावों तक पहुंचना है तो हमें फिर संदर्भ ढूंढना पड़ेगा कि किस संदर्भ में ये बात कही गई है, और उस संदर्भ तक पहुंचने के लिए फिर हमें सिर्फ कबीरदास जी के साथ ही ये बात नहीं सत्य है, किसी भी लेखक या कवि के लिए बात सत्य हो जाती है कि अगर हमें उनकी रचना को समझना है तो हमें उनके परिवेश में जाकर झांकना होगा, उनके राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक परिवेश में हमें झांकना होगा कि किस परिवेश में वो पले बड़े हैं, उनका जन्म किस परिवेश में हुआ, उस समय की सामाजिक आर्थिक परिस्थिति कैसी थी, राजनीतिक परिस्थिति कैसी थी, क्योंकि ये सब उनकी रचनाओं पर छाप छोड़ते हैं।
बिल्कुल। जी जी।
तो इसलिए हमें उनके परिवेश में जाकर प्रसंग को ढूंढकर और तब चीजों को समझना होता है।
जी बिल्कुल।
अब जैसे कबीरदास जी को कोई गुरु नहीं मिले थे, तो गुरु के महत्व पर वो चर्चा करते हैं। जाति पाति धर्म को लेकर उस समय बहुत भेदभाव था, तो इसलिए उन्होंने इस पर भी चर्चा की है।
जी। जी।
तो जो कुरीतियां उस समय समाज में व्याप्त थी, उन कुरीतियों को दूर करने के लिए उन्होंने साखियों के माध्यम से, सबद के माध्यम से उपदेश दिए हैं।
जी, बहुत बढ़िया। तो कबीर दास जी को समझने के लिए जैसा सर ने बताया बहुत ज़रूरी है, और ये साखियों का जो चैप्टर है, आज की साखियाँ जितनी पढ़ा रहे हैं सर, वो पूरा होने के बाद मैं एक सवाल ज़रूर पूछूंगा कि छात्रों को कबीर दास जैसे लेखकों को समझने के लिए और बेहतर क्या करना पड़ेगा, ये हम आखिर में चर्चा करेंगे।
हाँ, अब हम तीसरी साखी पे बात कर ले पहले।
आगे बढ़ते हैं। जी।
हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीचा डार, स्वान रूप संसार है भूकन दे झकमार। हस्ती का शाब्दिक अर्थ हाथी से लिया गया है। सहज यानी सरल, आसान, दुलीचा कालीन को या गलीचे को कहा गया है, स्वान कुत्तों को कहा जाता है, भूकन मतलब भूकना, झक मारना यानी थक हार के।
तो अब यहाँ पर देखिए, अगर सीधी सीधी बात कहेंगे तो ये बात हो गई कि भाई हाथी के ऊपर एक गलीचा डाल के और उस पर बैठ जाओ और लोग जो भोंकते हैं, जो कुछ भी कहते हैं उन्हें कहने दो।
कहने दो, ये इसका शाब्दिक अर्थ है।
ये इसका सीधा शाब्दिक अर्थ हो गया।
जी।
लेकिन वैसे भी कहा गया कि हाथी चले बाजार तो कुत्ते भूखे हजार, तो वो बात यहाँ, हाँ, लेकिन वो बात यहाँ पे नहीं कही गई है।
हज़ार, जी। ये ये लगभग वैसा मिलता जुलता है। नहीं कही गई है, बिल्कुल।
यहाँ पर उन्होंने कहा है कि हस्ती चढ़िए ज्ञान की, कैसे हाथी पर चढ़ना है। हाथी पशु की बात नहीं की गई, यहाँ ज्ञान के संकेत के रूप में, ज्ञान के प्रतीक के रूप में हाथी को लिया गया है।
प्रतीक के रूप में।
यानी आपको ज्ञान रूपी हाथी पर सवार होना है। अब ज्ञान रूपी हाथी पर सवार होने का क्या मतलब है कि आप बहुत ज्ञानी हो गए और आपने उसका घमंड पाल लिया कि हम तो परम ज्ञानी हैं, अब हमसे बड़ा कौन? ऐसा भी नहीं है। ज्ञान रूपी हाथी पर सहज दुलीचा डार, सरलता का जो कालीन है वो डाल के, यानी आपको अपने आप को सहज बनाकर और फिर उस ज्ञान की प्राप्ति में लीन रहना है। ऐसा भी नहीं कि जो आपने प्राप्त कर लिया वही अंतिम ज्ञान है।
जी, और सर इसमें हाथी का हाथी को प्रतीक के तौर पर क्यों इस्तेमाल किया गया?
इसलिए कि ज्ञान जो है व्यक्ति के कद को बहुत ऊंचा बनाता है।
जी।
ज्ञानवान व्यक्ति अपने कद को ऊंचा बना लेता है समाज की नजर में, व्यापकता के लिए।
तो ये परा मतलब व्यापकता के लिए जी।
उसका कद जो है वो समाज की नजरों में आदरणीय हो जाता है, श्रेष्ठ माना जाने लगता है।
जी। जी जी जी।
तो हाथी भी कद की दृष्टि से बहुत ऊंचा है और जानवरों में श्रेष्ठ है।
विशाल है। जी।
तो इसलिए ज्ञान के प्रतीक के रूप में यहाँ कबीरदास जी ने हाथी को लिया है।
हाथी का जी।
तो हमें ज्ञान की प्राप्ति में हमेशा लीन रहना है। ज्ञान सतत प्रवाह है, ऐसा भी नहीं कि जो हमने आज सीख लिया, आज जान लिया वही ज्ञान है। ज्ञान सतत प्रवाह है, ये प्रकृति में अनवरत ऊर्जा के रूप में प्रवाहित हो रहा है और हमें सहज होकर अपने प्रकृति से, हमारे आसपास जो कुछ भी चीजें हैं सबसे सीखना है।
जी।
भगवान दत्तात्रेय की अगर हम बात करें तो उनके 26 गुरु थे। उन्होंने मक्खियों से भी सीखा, उन्होंने एक औरत के कंगन की आवाज से सीखा। ऐसा कहा जाता है कि एक बार जब वो रात्रि में किसी औरत के यहाँ भोजन के लिए गए थे तो थोड़ी देर बाद उनको घर के भीतर से चूड़ियों की आवाज आई।
जी।
इससे उन्होंने अनुमान लगाया कि इस व्यक्ति, महिला के घर में अनाज नहीं है और ये चक्की पीस करके अनाज बना रही है। वो गए और उन्होंने महिला से माफी मांगी कि मैंने अपनी रात्रि में आपको परेशान किया, इसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं। और उन्होंने ये सीखा कि आप जब तक एकाकी है, एकांत हैं, तब तक आप सशक्त हैं। आपको अपनी कमजोरियों को किसी पे जाहिर नहीं करना चाहिए।
नहीं होने देना चाहिए। जी।
अगर चूड़ियां नहीं होती साथ में तो आवाज बाहर नहीं आती।
हाँ। नहीं आती, क्या बात है।
चक्की चलाने की प्रक्रिया में चूड़ियां खनकी और उसकी आवाज से उन्होंने अनुमान लगाया।
अनुमान लगा लिया।
तो इस प्रकार से हम यहाँ पर कह सकते हैं कि सहज प्रकृति से जो कुछ भी हमारे आसपास है उन सबसे हम कुछ ना कुछ सीख सकते हैं।
सीख सकते हैं।
तो कबीरदास जी ने इसी बात को कहा है कि ज्ञान की प्राप्ति में आप बिल्कुल सहज होकर, सरल होकर निरंतर लगे रहिए।
अब इसमें स्वान का स्वान का हाँ, स्वान का शब्द जी।
स्वान रूप संसार है, स्वान यानी कुत्ता। जैसे मैंने एक उदाहरण दिया शुरू में कि हाथी चले हजार तो कुत्ते भूखे हजार।
हाँ।
तो जब भी आप इस संसार में कुछ भी किसी भी काम में लीन होंगे, कुछ भी करेंगे, तो बाकी अन्य लोग जो है कुछ कहेंगे। ये प्रवृत्ति है लोगों की, कुछ ना कुछ कहेंगे।
जी।
आपके विषय में अच्छा भी कह सकते हैं, आपके विषय में बुरा भी कह सकते हैं।
जी।
अब होता है कि मनुष्य का स्वभाव ये है कि हम अच्छे से भी बहुत प्रभावित होकर और अपने काम से विकसित हो जाते हैं और बुरे से भी विकसित हो जाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उनका ये कहना है कि जो बोल रहा है उन्हें बोलने दो, भूकन दे झकमार, उन्हें बोलने दो, वो थक हार के चुप हो जाएँगे। आपका काम है कि आप अनवरत अपने काम में रत रहें।
रत रहिए।
आपको इनके अच्छे बुरे जो कुछ भी वो कह रहे हैं उनसे आपके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए।
जी।
तो स्वान रूप संसार है, भूकन दे झकमार। और जहां तक मुझे लग रहा है कि अब समय अनुमति नहीं दे रहा है कि आगे की साखियों पर बढ़ा जाए, तो आगे की जो भी साखियां हैं हम उनको अगले सत्र में पूरा करने की कोशिश करेंगे।
जी। जी। तो अ, स- अ, सबद और साखियाँ क्या हैं इसके बारे में सर ने शुरुआत में ही कहा और इस बात की चर्चा सर शुरू से ही कर रहे हैं। तीन अ, साखियों का अ, उल्लेख किया आज और तीन साखियों के बारे में आपको पढ़ाया और ये भी बताया कि कबीर की साखियों को या कबीर की किसी भी रचना को समझने के लिए शाब्दिक अर्थों पर जाने के बजाय उनके भावों को समझना पड़ेगा।
आवश्यक है।
जी, मैं मैंने आपसे कहा था कि मैं एक सवाल आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा कि इसके लिए क्या करें, क्योंकि बच्चे कई बार होता है कि अगर उन्होंने पढ़ा, उनको लगा कि वो जो पढ़ रहे हैं वही से, हालांकि कक्षाओं में विद- अ, शिक्षक होते हैं, उनको पढ़ाते हैं, उनके भावों को बताते हैं, पुस्तकों में भी विस्तार से चीज़ें लिखी होती हैं, लेकिन छात्रों को क्या करना चाहिए, अपने चक्षु खुले रखें और किस तरह से वो पढ़ें कि उनको परीक्षाओं में गलत उत्तर देने से बचना पड़, बच जाएं।
जी। जी। मुझे लगता है कि हमें अपनी शिक्षण पद्धति में थोड़ा परिवर्तन कर देना चाहिए।
जी।
हमें छात्रों को स्वतंत्र चिंतन का अवसर देना चाहिए, जो कि आजकल हम नहीं देते हैं। जब उसने सोचने के लिए स्वतंत्र रूप से छोड़ दिया जाएगा तो वो अपने वातावरण से चीज़ों को अवलोकित करेंगे, उस पर चिंतन करेंगे, उनके मन में उसके प्रति कुछ प्रश्न उत्पन्न होंगे और वो प्रश्न फिर अपने शिक्षक के सामने रखेंगे, तो इस तरह से उनकी दृष्टि जो है वो विकसित होगी। लेकिन हम क्या करते हैं, हमने जो कह दिया वही ज्ञान है, वही अंतिम सत्य है, अब आप इसी आधार पर चलो।
जी।
तो ऐसा करने से क्या होता है कि हम एक लीक पर चलना शुरू करते हैं। विद्यार्थी अब उस लीक से बंध जाते हैं और उसी पे चलना शुरू कर देते हैं, उनके चिंतन करने की क्षमता खत्म हो जाती है। तो हमें छात्रों को स्वतंत्र चिंतन करने का अवसर देना होगा,
मतलब उनके मस्तिष्क को थोड़ा व्यापक आयाम देना देना होगा,
करना, आयाम देना होगा। और वो हम दे नहीं सकते हैं, हम सिर्फ अवसर प्रदान कर सकते हैं।
अवसर प्रदान कर सकते हैं, बंधन में न रखें उनको, बंधन से उनको मुक्त कर।
आयाम वो खुद से लेंगे। हाँ, बंधन मुक्त कर दें।
जी, चलिए, बहुत अच्छी जानकारी और बहुत अच्छा सत्र रहा आज का, साखियाँ और सबद कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए था। उम्मीद करता हूँ हमारे आज के इस दर्शकों को, छात्रों को आज का सत्र अच्छा लगा होगा और समझ में आई होंगी चीज़ें। अगले सत्र में इसके दूसरे भाग में जो बाकी साखियाँ और शब्द हैं उनको ज़रूर कवर करने का प्रयास करेंगे। प्रोफेसर डॉक्टर गिरीश कुमार तिवारी हमारे साथ थे। सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद आज के सत्र में हमारे छात्रों से जुड़ने के लिए और इस पाठ को पढ़ाने के लिए।
हाँ। आपका भी धन्यवाद देवन जी और सभी दर्शकों का भी धन्यवाद।
जी, और सभी दर्शकों का भी एक बार फिर से मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा और आप सभी से अनुमति लूँ उससे पहले बता दूँ कि अब से थोड़ी देर बाद कक्षा नौवीं के लिए साइंस का सब्जेक्ट होगा और इसके अंतर्गत ग्रेविटेशन पार्ट वन पर चर्चा होगी। तो ये पाठ अगर आपको पढ़ना है तो हमारे साथ लगातार बने रहिए ई विद्या पर। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।